Ganga के जलस्तर में आई रातों रात वृद्धि के वजह से अचानक Arrah का कई क्षेत्र पूरी तरीके से डूब चुका है। खासकर Barhara और Shahpur प्रखंड के दर्जनों पंचायत बाढ़ के पानी से जलमग्न हो चुके हैं। इन दिनों भीषण बाढ़ के विभीषिका में समाज सेवियों के द्वारा वितरण करने वाली सामग्री बाढ़ पीड़ितों के लिए किसी वरदान से कम साबित नहीं हो रही है। जेडीयू नेता छोटू सिंह के द्वारा सैकड़ों लोगों के बीच खाने की सामग्री एकावना गांव में बांटी गई। नेकनाम टोला व बखोरापुर में समाजसेवी अजय सिंह के द्वारा भी भोजन वितरण किया गया, जिसे पांच दिनों से अधूरा पेट रहे सैकड़ों लोगों को भोजन से संतुष्टि मिली है। बता दें कि देश भर की नदियां उफान पर है, जिसकी वजह से जल प्रलय का संकट की राज्यों में गहरा गया है। इधर bihar के Bhojpur जिले में भी गंगा अपना रौद्र रूप धारण कर चुकी है, जिससे बाढ़ का पानी गंगा के तटवर्ती इलाकों के गांव और खेत खलिहानों को पूरी तरीके से डुबा चुका है। आने जाने के लिए मात्र एक नाव सहारा है। खाने के लिए बाढ़ पीड़ितों के पास अब राशन व सब्जी भी नहीं है। पीने के लिए बाढ़ का गंदा पानी सिर्फ मौजूद है। ऐसे में तमाम नेता व समाजसेवी बाढ़ पीड़ितों को मदद करने पहुंच रहे हैं। भले ही लोग राजनीतिक महत्वाकांक्षा से जा रहे हों, लेकिन कहीं ना कहीं अगर बाढ़ पीड़ितों को कोई ठोस मदद मिल रहा है तो वो इन्हीं लोगों के माध्यम से मिल रहा है। अन्यथा बाढ़ पीड़ितों को जिला प्रशासन से मिलने वाली सुविधा जितना कागज पर है, उसका आधा भी ग्राउंड पर नहीं दिखाई दे रहा है। जेडीयू के नेता छोटू सिंह local eighteen से बोले कि बाढ़ से Barhara की जनता परेशान है, लेकिन अब इनको परेशान होने की जरूरत नहीं है। हमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का निर्देश प्राप्त है कि Barhara क्षेत्र में जाकर हम लोगों की समस्या सुने और उसका समाधान कर उसका उपाय निकाले। मुख्यमंत्री जी के निर्देश पर हम यहाँ पहुंचे हैं। नेकनाम टोला में तत्काल स्वास्थ्य शिविर का आयोजन करवाए हैं। पॉलीथीन सीट और खाने की सामग्री भी इन्हें जल्द उपलब्ध हो जाएगी। इसके अलावा चारों तरफ से बाढ़ से घिरे एकौना गांव में बाढ़ पीड़ितों को लोगों के बीच फूड पैकेट, ब्रेड, बिस्किट व बच्चों के लिए चॉकलेट वितरण किए हैं। हमसे जितना मदद हो पाएगा उतना मदद हम जरूर करने के लिए तैयार रहेंगे।
में सरकार के हमारे जितने छोटे से लेके कर्मचारी, चाहे एक नाव चालक का ही नहीं हो, एन डी आर एफ team हो, चिकित्सा का हो, सारा टीम लगा हुआ है। और आज इस दुख के घड़ी में हम लोग को भी संकट हो रहा है। हम लोग दो दिन से जो देख रहे हैं स्थिति, हमारे गार्जियन, परिवार, माताएं, बहनें, बच्चे जो कष्ट में हैं, जो ये देखिए लग रहा है कि समुद्र में हम लोग आ गए। घर एक एक तल्ला घर तक एक एक फ्लोर पूरा डूबा हुआ है। हमारे जो गाय, गाय के मतलब माए, गाय का जो कष्ट है, लेकिन सरकार से हम लोग हर टोला टोला रसोईया से लेके प्लास्टिक से लेके मोमबत्ती से लेके माचिस तक जितना भी होगा भरपूर, जो भी Bhojpur के लिए व्यवस्था होगा, हम लोग इस आपदा में, इनके विपत्ति में इन लोग के साथ खड़े हैं। और जब तक इनकी सुविधा नहीं होगी हम लोग यहाँ से अपना पटना जाएंगे नहीं।